कि जैहिंद दोस्तों यूडी सी आरे में आपका स्वागत है दोस्तों अभी हम बात करेंगे इसी एस टीटेन के आज के पहले मैंच की जो की इटली और फ्रांस के बीच खेला जाएगा मैंच में दोस्तों एक घंटे से 30 मिन आने के टेड़े घंटे आप मानके चलो मैंच का अपना एक बज़ी है ठीक है अब उससे पहले दोस्तों जब को लास्ट मैच की टीम मिली थी ना उसका प्रदर्शन कैसा रहा है यह भी जानना आपके लिए जरूरी है ना तो यह देखिए दोस्तों मेरी इंवेस्टमेंट मेरी विनिंग्स और मेरा फ्रॉफिट आपके सा सामने यह हर टूएड रखे फोर मेंबर lacking दोस्तो है आपके बढ़ियाी टीम्स कहां पर मिलती द्स टिटनि भीक्राम पर देख रहे हो ना इसके डिस्क्रिप्शन में जाईए डिस्क्रिप्शन में सबसे टॉप के अंदर न आपको हमारे टेलीग्राम चनल का लिंक मिल जाएगा तो हाँ से क्लिक करके आप सीधे यहां जोई अपके सामने है बाकी पहला मैच है इनका काफी मजा एक दूस्तु टीम बनाने में जबसे पहले फैन को डोबन करेंगे अब यहां से दोस्तों नेट श्लू है अब यहां से टेलिक्ली स्कॉर्ट पर चलेंगे अब दोस्तों फस्ट फ़ल बात करेंगर इटली की दोस्तों टेलिग्राम से नहीं जुड़े ना टेलिग्राम से भी जल्दी जुड़े जाना क्योंकि मैंच में जादा टाइम नहीं बचा हुआ है है ना बाकी अपने फाइनल स्माल लीग की टीम तो वीडियो पर ही मिलेगी तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना है आपको बागी टेलिग्राम से ज़रू जुड़ जाना क्योंकि जील की टीम आपको वहीं पर प्रोवाइट करी जाएगी ठीक है अब दोस्तों वन बाइब रगर देखें सो सब इटली के अगर बात करें अज जिसमें कि जैन नाविक जैन नाविक कहां पर है यह पड़े दोस्तों ओपनिंग पर आएंगे यार नेट काफी स्लोव है इनका अगर ओवराल देखो तो बॉलिंग भी करा रहे है बैटिंग भी करा रहे हैं दोस्तों आपके सामने है सारा स्टैट्स आपके सामने है जैन नाविक का ऑप्शन यह सी वी सी के लिए पहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यह भी माइंड भी रखना साथ में टीम भी बनेगी क्योंकि मैं नहीं जाता दस में ज्यादा वीडियो मने आइधिंक बंदस में बनेगी बटकोई ने दोस्तों दस में आप निकालो गए नहीं तो आपके विनिंग तो कम से कम कन परम हो जाएगी ना तो इसलिए पटफट से देखेंगे लगांगे अब नाविक नाविक हमने रखेंगे इसके बाद को नाएगा सिमर जीत सिंग के देखे जाएगे अई तिंक यह है ना राइट हैंडेड बैट्समेन है इनके स्टैट्स लास्ट के अगर दो गेम्स को अगर छोड़ दो ना तो यहां पर अगर देखो क्या बात है दूस्तों जो भी नहीं खेल रहे ना अच्छे खासे पॉइंट्स देखे जा रहे हैं तो सिमर जीत सिंग क अगरा देखें कहां पर यह देखें दोस्तों इसी का तो फाइदा है ना 18% लोगों ने लिया हुआ है यही तो फाइदा है और देखें को पिछला प्लेयर है क्या राजमानी सिंक्स न्दू इनको तो हमें लेना पड़ेगा बाकी और कोई है क्या बी सिंग बलजीत आइध उमीद सिंग भी इंपार्टन दसी वी सी के लिए को साला अभी इनका देखना पड़ेगा अब प्लेंग इलेवन देखेंगे अब इसके बाद दोस्तों परेरा के अगर बात करें कि परेड़ा कहां पर इन का नाम है और सुरी दोस्तों आपरेड़ा नजर तो नहीं आ रहे हैं जे परेड़ा है अधार मैं चाहिए बीपरेड़ा यहां पर मुझे नजर तो नहीं आरे स्कॉड पर यह है क्या जॉइ परेरा इनके स्टाइट्स भी लगवग लगवा बढ़ी ही है तो भी करे रहां कोई बात नहीं मोनू लाल के अकर बात करें इनके स्टेस्ट अब लेबल है क्या यहां नहीं दोस्तों यहां पे तो नहीं है फैंकोट पे देखेंगे बिचले टीटेंड गेम्स में इनका भी पर दर्शन बहुत ही अच्छा रहा है इनका आप सीवी सी भी ले चल सकतों क्या बात है दोस्तों बंदा बॉलिंग भी करेग प्लस बैटिंग भी करेगा अपना मिडल ओडर के अंदर लिये जाएंगे ना जो इनके स्टाट्स बढ़िया है वो तो लिये जाएंगे अब जैनली इनके बारे में ज्यादा कुछ देखने की ज़रूत नहीं है दोस्तों सेलेक्शन से आप अंदाज अलगा सकते हूँ हमन है 94 परसेंट वाले को रखा है 53 परसेंट वाले को भी रखा हुए बाकी दोस्तों सबसे पहले देखें बलजीद जगमीद इसके अलावा राजमनी तो दोस्तों यह तीन प्लेयर यार इंपॉर्टेंट है ठीक है इसलिए मैं बिना स्टाट्स देखें इनको रख सकता हूँ कि अगर मैं आपको दिखाऊं हुं है तर दोस्तो जैनली आदि में बालिंग बैटिंग डोनों करें पर इंग यह देखें दोस्तों आपके सामने है इसके बलजीत सिंग इ chuiva पलस्तिए पडिकर आप आपके सामने हैं दोस्तों पॉल्म भी बंदा करा रहा है ना ठीक है इसके लवा और कुन बचे राजमनी राजमनी संदू यहां पर दिखा नहीं रहा है यार खेलेंगे नहीं किया यह है दोस्तों अब इनके स्टाट्स देखिए यह देखें दोस्तों पॉट्टी लगा किया रहे 15 अपना 34 बैक्ट बैक पांच विकेट निकाल के रहे दोस्तों इस वाले गेम के अंदर आण यहां पर एक अदर विकेट यहां पर दो विकेट जो कि लास्ट गेम एन लास्ट में भी तो इस यहांने बॉलिंग बैटिंग दोनों कवर किया है यह सारी इंपॉर्टेट प्लेयर है अगर में ड्रॉप करना पड़ाना अफिर दोस्तों एम लाल है ठीक है इसके लाबा जैनल को तो ड्रॉप नहीं करूंगा एस सिंग है सीमर जीत सिंग को डॉप कर सकता हूं अगर तो दोरोत पड़ी तो फिल्टर लगाएंगे दोस्तों फ्रांस के साइड साथ मिट के वीडियो बन के दोस्तों अब सारे प्लेयर के स्टाइट्स देखेंगे तो वीडियो तो लूंभी बनेगी ना से यहां से अगर देखें एच जैक्शन कहां पर है है आई तिंक यह है विक सामने वाली टीम से हमें विकेट की पर नहीं रखा किया रखाए दोस्तों यहां जरूत नहीं पड़ेगी स्टाइट्स वैसे भी कुछ खास है नहीं इसके लाब इब्राहिम अ इब्राहिम का अगर देखें कि यह पड़े नहीं दोस्तों टॉप पे तो बैटिंग कराएगा स्टाइट्स उतने कुछ खास नहीं रिस्क ले सकते हो आप इसके लाबा एम गुलाब मी का अगर देखें कि यह तो बढ़िया प्लेयर था यार जी हाँ दोस्तों बंदा बॉलिंग पर भी आएगा एक अधी नहीं अच्छी खेल जाते हैं याने कि इनके अंदर अबिलिटी यह यह कुछ कर सकता है बंदा गुलामी रखे जाएंगे अब यहां से आप एक रिस्क ले सकते दोस्तों कि वो क्या इब्राहिम को भी ट्राई कर सकते हूं है ना क्यूंकि टॉप के अंदर बैटिंग रहा है मैं वन डाउन वोला प्लेयर लिया हूं आप यहां से एक्चेंज करें यह इसका आप ले लेना है ना बाकि दोस्तों इब्राहिम भी बड़ी ऑप्शन है यान बहले कि हेट करने की अबिलिटी यह तभी तो टॉप पर उनको रखा गया ना ऐसे तो नहीं रखा गया इसके लावा अब्दुलमलिक का अगर देखें अ अब्दुलमलिक यहीं पे थे यह दोस्तों खास नहीं है दोस्तों कुछ छोड़ भी सकते हो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं अब्दुलमलिक का नाम है कहां पे यह है दोस्तों आज परसंट लोगों ने लिया हुए बंदर इसकी ऑप्शन है इसके लवा और कोने आगे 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 दोस्तों लिंगे सेरन देखें ज यही है ना जिए दोस्तों यही है कुछ खास नहीं है दोस्तों यहां से अगर देखें कि आप दिनका नाम ही नहीं है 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 दोस्तों विगेट के पिंग में कर कोई बात नहीं इसके लवा नुमान अमजाद जो की टीम के कैप्टेन है कि अमजाद का देखें जनता ने तो काफी लिया इनको पट स्टैट्स कह कहते हैं कि बढ़िया दोस्तों इसी रीजन से 94 परसंट लोगों ने लिया हुए है बाकी इसके लावा देखें उस्मान रियाज खान तो उस्मान रियाज खान के स्टैट्स क्या कहते हैं कि यह पढ़े दोस्तों क्या बात है बंदा लिया जा सकता है अभी के लिए बैटिंग रखेंगे अ बाकी जैन अहमद जैन अहमद का ग्रदीखें कि यह बीज़े इंपोर्टेंट यार रियाज अपना उस्मान रियाज खान के जैसे कि यहां से जैन अहमद कहाँ पर हैं कि यह पढ़े दोस्तों कि दोनों को बैटिंग पर रखेंगे कि अभी दो प्लेयर और भी लेना है न अपना रामतुल्लाम कि देखें जड़ा आ असके पहले कुछ खाश नहीं उससे पर दो विकेड़ एक विकेड़ बंदा लिया जा सकते युक स्थी तो बंदा लिया सकता है आर मंगर इसके बाद मुहम्मद दाउद देखे जड़ा नज़र तो नहीं आ रहे यार यार यह है क्या एक सकंद दोस्तों दाउद मुहम्मद यहीं है दोस्तों अब इनके स्टैट्स देखिए बंदा बैटिंग से अच्छा कंट्रिबूशन कर रहा है और ना बॉलिंग से अपके सामने हैं इसी रिजन समें इनको रख रहा हूं तो यह दोस्तों अब तो टीम बन गई ना एक आधिर के उपर रिस्क अगर लेना चाहू करके आप extra अपना बोलर इनके साइट से अपना फ्रांस के साइट से दोस्तों उस्मान रियाज खान और जैन आएमाद दोनों मैंसे किसी एकको ले लेना ठीक है बाकि सी और वी-सी जैन अली मुझा पता सा दोस्तों जैनオली बाकी अपना जगमीद और बलजीथ ठीक है यह सब्सक्राइब कर सकतो अब सी अपना जील के लिए दोस्तों अब जील के लिए आपके पास कौन को सब्सक्राइब अच्छी लगे यार इटन को मुझे अच्छा खासा आइडिया है वीडियो बना रहा हूं बाकी सेफ करेंगे अब दोस्तों आपको ज्यादा टाइम नहीं लूँगा वीडियो को यहीं पेंट करेंगे वीडियो जरा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करन है इतनी मेनत आपके लिए करते हैं अगर तो लेंग 11 जैसा मैंने दिखाया अगर तो वह सिम जाती है तो मेरी टीम में कोई भी चैंजस नहीं होने वाले हैं स्मॉल लीक्स के अंदर बाकी जील की तो टीम आपको टेलिग्राम पर ही मिलेगी तो टेलिग्राम जिनोंने भी जाइन नहीं किया फटाफट से जाइन कर लेना लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा और यूटुब चैनल को भी सब्सक्राइब करना दोस्तों बाकी यहीं पैंट करेंगे वीडियो को धन्यवाद